सबी साथ यहों को नमस्कार मैं अखिलेश स्वागत करता हूँ अब सभी का आपके यूटूब केनल डॉक्टर एपी एजुकेशन पर मित्रों हम सभी अपने इस सक्षेकर्णूस अंधान के लेक्चर स्रीज के अंतरगत विविन टॉपिक्स को पढ़ चुके हैं इस लेक्षेकर स्रीज में हमने अभी तक सेक्षिक अनुसंधान किसे कहते हैं क्या अर्थ है क्या परिभासा है इन सब को जाना है और उसी के साथ-साथ अनुसंधान के विविन प्रकारों का भी अधिन किया है जब हम सब अनुसंधान की प्रक्रिया के विविन सोपानों का धिन कर रहे थे तो उसी समय हम सब ने ये देखा था कि अनुसंधान की जो प्रक्रिया है या अनुसंधान की प्रक्रिया के जो विविन सोपान है उन सोपानों में से सबसे प्रमुकिया सबसे प्रथम सोपान जो हमारा था वह समस्या की पहचान या समस्या का चैन करना था जिसे हम सरल सब्दों में कह सकते हैं कि हमारा research topic क्या होगा उस research topic का selection ही सबसे पहला हमारा चाण होता है तो आज के अपने लेक्चर में हम सभी यह जानने का प्रयास करेंगे कि हम जो अपने अनुसंधान प्रक्रियाय का जो सबसे पहला step है selection of research problem उस research problem को किस तरीके से खोजें कहां खोजें और अगर हमें कोई अनुसंधान समस्या का चैन करना है तो चैन करते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए इन सब बातों की भी चर्चा आज हम सभी अपने इस lecture के माध्यम से करने वाले हैं इस lecture में अनुसंधान समस्या की चर्चा सावधानियाक और स्रोत की बारे में अध्यन करते हुए हम सभी आपने इसी लेक्चर में ये देखेंगे कि किस प्रकार से हम अनुसंधान समस्या के चैन के आधार पर हम अपना सोध सारांस यानि जिसे हम सिनॉप्सिस कहते हैं या एजेंडम कहते हैं उसे किस प्रकार से लिखा जाता है और किस प्रकार से हमें सिनॉप्सिस तयार कर चाहिए इन सब बातों पर भी हम आज अपने इस लेक्चर में पढ़ेंगे तो लेक्चर को पूरा देखिए अभी तक अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है अपने तो सब्सक्राइब करिए चलिए अपना अध्यन हम सभी प्रारंब करते हैं अनुसंधान समस्या या रिस किसी अनुसंधान का एक सबसे सबसे महत्पूर्ण आवश्यक अंगह माना जा सकता है अनुसंधान की जो हमारी समस्या है ये किसे है क्या आखिन तो अनुसंधान समस्या से तातपरिय दो या दो से अधिक चरों के बीच संबंध बताने वाले किसी अनुत्तरित प्रश्ण या जिग्यासा से होता है जिसे हम कथन रूप में भी लिख सकते हैं या जिसे हम प्रश्ण रूप में भी लिख सकते हैं कहने का मतलब यह हुआ कि दो या दोसे अधिक चरों की बेद चर की बात मैंने आपको पूर्मेवियों समझाई है कि जो भी हमारा research topic है उस research topic में जो भी सम्मलित विशेवस्तु है वह सभी सम्मलित विशेवस्तु हमारा चर होगा और अपनी इसी अनुसंधान समस्या को लिखते समय यानि हम कथन को लिखते समय हम इसपस्ट रूप से इन चरों के बीच सम्मन्द क्या है यह खोजने की हम बात को इसपस्ट रूप से इतने सब्दों में कथन रूप में लिखते हैं या प्रश्नवाचर रूप में लिखते ह किस प्रकार से ऐसे कह सकते हैं कि सहरी चेत्र के या ग्रामीर चेत्र के बालोकों का अंग्रेजी विशे के प्रति रुजान तो हमारे सहरी बालक, ग्रामीर बालक और अंग्रेजी विसे ये हमारे चर हैं और हमारे विसे वस्तु हैं और इन्हीं के वीच के आपसी संबंदों को हमने कथन रूप में लिख दिया है इसी कथन रूप में लिखना या समस्या को कथन रूप देना कहलाता है चलिए, आगे बात करते हैं विद्वानों के द्वारा अनुसंधान समस्या की विभिन परिभासाइं भी दी गई है कौन-कौन सी परिभासाइं दी गई है Fred एन कर्लिंगर के अनुसार अगर हम देखें तो कहते हैं कि समस्या एक प्रश्ण वाचक वाक्य या कथन होता है जो पूचता है दो या अधिक चरू के बीच क्या सम्मंद विद्यमान है दूसरा मैगविन की परिभासा है कहते हैं कि मैगविन के नुसार समस्या से तात पर हमारे घ्यान में कमी से है problem refers to gap in our knowledge तो कुल मिलागर के हम समस्या को इस तरी के भी सिक्या सकते हैं कि हमने अभी तक क्या नहीं खोजा हम अपनी जिस प्रक्रिया में समयलित हैं सेक्षिक प्रक्रिया में हम सभी लोग है और इस सेक्षिक प्रक्रिया को अधिक सरल और सुचारू बनाने के लिए अभी तक वो कौन से छेत्र अचूते रहे गए जिन पर हमने अभी तक अध्यन नहीं किया अगर उस पर अध्यन कर ले तो हम अपने इस सेक्षिक प्रक्रिया को और अधिक सरल कर सकते हैं तो इसे हम gap of knowledge कह सकते हैं और इसी यही gap of knowledge हमारे अनुसंधान का topic भी बन सकता है चलिए ठीक बात समझ में आ गई होगी उपरोक्त परिभासाओं के विशलेशन से अनुसंधान योग्य समस्या में निम्नलिकित विशेशताएं होनी चाहिए कौन-कौन सी होनी चाहिए अनुसंधान समस्या स्वयम में इस्पस्ट तथा मूर्थ प्रकतिकी होनी चाहिए इस्पस्ट होनी चाहिए और मूर्थ प्रकतिकी होनी चाहिए ऐसे नहीं होनी चाहिए कि आप लिख दिया अंग्रेजी विशे को लेकर रुझान अंग्रेजी बिशे को लेकर रुज़ान किसका रुज़ान भया इसपस्ट ही नहीं है आपकी परिभासा और अंग्रेजी बिशे को लेकर रुज़ान किसका इंसानों का कि जानवरों का किसका तो इसपस्ट और मूर्त होनी चाहिए दूसरा अनुसंधान समस्या का समाधान वैग्यानिक विद के परियुदर संभव होना चाहिए आपके रिसर्च टॉपिक किसी भी ऐसे प्रकार के नहीं होने चाहिए जिनका समाधान करना वैग्यानिक विद से संभो न हूँ ऐसी समस्या का चुनाओ हमें नहीं करना चाहिए आगे की बात कहती हैं कि अनुसंधान समस्या समाधान योग्य होनी चाहिए अर्थात समस्या का समाधान खोजना व्यावाहारी क द्रश्टी से संभो मतलब व्यवारी देश्टी से संभव होने का ताथपर ये है कि अगर हमने कोई अपनी रिसर्च टॉपिक या रिसर्च का जो हमने रिसर्च प्रॉब्लम सेलेक्ट की है वह धार्मिक अध्यात्मिक और अमूर्थ सब्दो से संभव है आत्मा परमात्मा इस्वर सश्टी जगत में क्या संभव ऐसे आवयाखनी या अनिर्वचनी हमने टॉपिक्स का सेलेक्शन कर लिया है तो फिर हमें एक सामानी कृत और वैग्यानिक और इसपस्ट निसकर्स पर पहुचने में समस्या होगी जिसे आगे लेचल कर दिक्कत हो सकते हैं अनुसंदान समस्या का छेत्र विस्तार तथा आकार समुची तो होना चाहिए इस तरीके से आपको बिल्कुल नहीं कह देना है कि अंग्रे जी विसे के प्रितुजान आपका छेत्र आपका टार्गेट और सहरी बालकों का अंग्रे जी विसे के प्रितुजान तो हमें उसका छेत्र विस्तार और आकार समुचित होना चाहिए रिजनेबल होना चाहिए भाई आप एक रिसर्चर हैं यू आर नौट ए इंस्टिउशन यू आर इंडिविज्वल परसनल्टी हम एक विक्ति हैं सं इसने के नाते हमारे पास सीमित साधन सीमित धन सीमित समय है और हमें उसी सीमित साधन सीमित धन और सीमित समय में ही अपने कारिया को पूर्ण करना है इसलिए हमें अपने कारिया को छेत्र में किसी सीमा में बांधना पड़ेगा तो हमारी अनुसंधान समस्या में इस पष् ग्यान के भंडार में व्रधी करने वाला होना चाहिए ऐसा ना हो कि आप अपनी काहलियत के कारण किसी पूर्व में खोजी जा चुकी ही बात को आप बार बार उसको खोज रहे हैं वैसे खोजना चाहिए अच्छी बात है लेकिन ऐसा आपका निस्कर्स निकलना चाहिए जिस प्रूफ डाकुमेंट का रिफरेंस कहीं पर हो उस रिफरेंस से लोगों के ग्यान में विरद्धी हो इसा भी आपका रिसर्च होना चाहिए अनुसंधान समस्या को अनुसंधान करता है कि रुची चंपता तथा उपलब्द संसादनों के अरूप होना चाहिए बिल्कुल ह अगर हमारा इंट्रेस्टिंग एरिया नहीं है चंपता हमारी उतनी नहीं है कि हमने संपूर्ण भारत का अध्यन करने की बात कर लिए और हमारे पर इतने उपलब संसादन नहीं है तो जाहिर सी बात है हमारा रिसर्च बीच में ही छूट जाएगा एक तो अब ये अपना रह गया क्या अनुसंदान समस्या का समाधान सैध्धानतिक तथा व्यवारिक दोनों ही द्रश्टि से उपयोगी होना चाहिए तो ये बाते हमने अभी तक देखी कि अनुसंदान समस्या किसे कहते हैं और अनुसंदान समस्या को लेकर विभिन विद्वानों के क्या विचा होने चाहिएं और किन बातों को हमें avoid करना है इन सब बातों की विचर्चा हम लोगों ने अभी तक के lecture में कर ली है अब हम देखते हैं कि ये सब बातों तो ठीक हो गई अब हम ये देखने का प्यास करते हैं कि आखिर हम ठीक इस बातों नहीं करेंगे ऐसी समस्याओं का चैन नहीं करेंगे, जिनका समाधान सम्हों नहीं है, जिनका छेतर सीमित नहीं है, लेकिन आखिर अच्छी समस्या का हम चुनाओ किस छेतर से करें, कहां से करें, किस किताब को पढ़ें, और क्या हम अनुभव करें अपने आसपा, जिससे हमें समस्या जो है तो किसी समस्या की जानकारी होने तता उसके समाधान की आऊसकता मेहसूस होने पर वहा समस्या अनुसंधान का मारग परसुस्त करती है अच्छी बात करी गई है एवम अनुसंधान करता वैज्ञानिक तर्क विधी का प्रयूग करके उस समाधान का समाधान खोजने के लिए प्रवत्त हो जाता है हमें क्या लगा कि हमें किसी समाधान के जनकारी हुई और लगा कि इस समाधान का समाधान होना चाहिए और समाधान होना चाहिए और उस समाधान को खोजने के लिए हम प्रवत्त हुए वही हमारे अनुसंधान का मार्ग बनाएगी, वही हमारे अनुसंधान का मार्ग प्रसस्त करेगी, अब हमें उस समस्या का समाधान व्यग्यानिक तर्क विदी के आधार पर करना है, अच्छा, तो उस समस्या को वास्तविक रूप से समझने के लिए हमें कुछ प्रमुक्शुरोत हो सकते हैं सबसे पहला तो एक व्यक्टिक हमारा personal जो experience है इंडिविज्वल जो हमारा experience है व्यक्टिक अनुभोई से कहते हैं कि मालीजे आप देश की प्राथमिक सिक्षा की स्थिती को बच्पन से देखते चलिया रहे हैं और देख रहे हैं कि हमारे जो देश की प्राथमिक सिक्षा है सरकारी स्कूलों की वह कैसी है कि पता चला कि दो सिक्षक पांच कक्षाओं को पढ़ रहा है उसके बाद ये दबाव है कि उसमें बच्चे नहीं आ रहे कहां से आ जाएंगे भई आप दो कम्रे हैं दो सिच्चक है और कख्षा पास तक के विद्धल है वाब वाई कैसा मजाख है ठीक तो आप बच्पन से इस बात को देखते हुए चले आ रहे हैं और आपका ये परस्न प्यासा से उत्पन हो जाती थी वह भी एक अनुसंधान समस्या का सुरोत है वहां से अपने अपनी परस्नल इंट्रेस्ट से आप अपने परस्नल एक्स्पीरियंस से भी रिसर्च के टॉपिक को खोज सकते हैं अच्छा उसके बाद धी मालेज ये कंफ्यूजन की स्थिति ह तो आप एतिहासिक अभिलेख पढ़िए एतिहासिक अभिलेखों को जब आप पढ़ेंगे तो देख सकते हैं कि जैसे मैंने आपसे कहा था कि gap in our knowledge तो एतिहासिक अभिलेखों को पढ़ते समय हम ये देखें कि आखिर किन बातों पर बात कही गई और उसका अभी तक implementation नहीं हुआ या फिर उन एतिहासिक अभिलेखों में किन बातों की अभी तक कोई चर्चा नहीं हुई है जिससे अभी तक चर्चा का बिसे बनना चाहिए था तो एतिहासिक अभिलेख भी आपके लिए मात्रपूर्ण हो सकते हैं उनसे भी आपको एक अच्छा रिसर्च टॉपिक मिल सकता है साहित्य की समिक्षा करिए आप मालेजी किसी सेक्ष किसी दर्सन या किसी महान विचारक के बारे में महान विचारक से प्रभावित हैं और उन्हें के विचारों के आधार पर व्यवस्था की स्थापना चाहते हैं तो उस व्यक्ति से सम्मंधित सभी पुस्तकों गंतों को आपको पढ़ना पड़ेगा तभी आप उससे संबंदित वेक्ति के संपून विचारों को समझ सकेंगे और जब जान पाएंगे तभी आप अपने जो भी आप रिसार्ज करना चाहते हैं उस वेक्ति से संबंदित उस महान वेक्ति से संबंदित उसे आप कथन बार् MON रूट में लिख पाएंगे अगला है पारिस्थितिक आवशक्ता हैं हमारा ततकालिक जो समय है इस ततकालिक समय में क्या ऐसी चीज नहीं है जिसकी या क्या ऐसी चीज हो जाए जिससे हम अपनी अपने प्रकरिया को अधिक सुधार ले जाएं तो वह अनुभूती भी वह आवशकता भी हमारा research topic बन सकती है आगे देखते हैं सामाजिक या प्राद्योग की परिवर्तन हम देख चांगते हैं सामाज में परिवर्तन एक उसका नियम है सामाज के परिवर्तन के साथ साथ उसकी technology में भी परिवर्तन हो रहा है और हमको सदय टेक्नोलोजीज के परिवर्तन के साथ-साथ दो-दो हाथ करने चाहिए तो हम जो भी हमारा सामाजिक और हमारा टेक्निकल जो चेंजिस हो रहे हैं परदुगी यानि इंजिनिंग फिल्ड जो हमारी डेवलप हो रही है उनके इंप्लिमेंटेशन को भी हम अपने रिसर्च का टॉपिक बना सकते हैं और नीतियां एवं प्राथमिक्ता हैं हम दीख रहे हैं कि जिस प्रकार से हम सभी सामाजिक रूप से परिवर्तित होते चले जा रहे हैं और सभी व्यक्ति सिक्षा को एक ब्यापार के रूप में बना चुका है उस द्रिष्टी से जो सिक्षा का मूल अर्थ उसकी नीतियां और सिक्षा की जो प्राथमिक्ताय होती थी आज वह सब बदल कर सिक्षा नौकरी पाने का एक साधन रहे गया है जो उसका अर्थ ही नहीं है सिक्षा का अर्थ ज्यान को सिखने सिखाने की प्रक्रिया है सिक्षा का अर्थ नौकरी पाना है ही नहीं लेकिन हमने बच्पन से ये सिखा कि पढ़ो कि तभी नौकरी मिलेगी यनि सिक्षा को नौकरी का एक साधन मान लिया गया हमारे नीतियां हमारे प्रात्यमिक्ताइं बदल गई हैं तो उन नीतियों और प्रात्यमिक्ताओं को वास्तविक रूप से प्रदर्शित करने का काम भी आप कर सकते हैं और वर्तमान में नीतियां और प्रात्यमिक्ताओं में बदलाओ सुधार भी आपका रिसर्च टॉपिक हो सकता है आगे अनुसंधान कमिया और जिग्यासा की बात करते हैं तो अभी तक मैंने आपको बताया कि इस फील्ड में कौन सा रिसर्च नहीं हुआ है वह भी आपका रिसर्च का टॉपिक बन सकता है और आप जानना चाहते हैं कि जनजातिय छेत्रों में सिक्षा को लेकर अ समझ में आई है तो उधर एक घंटे एक अंगूठे जैसा बटन है उसे जरूर प्रेस करिएगा और कमेंट जरूर करिएगा कि कैसा लगा आपको ठिक तो आई होप आपको अच्छी चीजे समझ में आ रही होंगी बहुत सरलतर तरीके से बहुत प्रेसर न लेगर के हम आसा साओधानिया भी पता चल गई है कहा गया किसी सोत समस्या के चैन की प्रक्रिएं में निम्नलिक्य चुर नहित होते हैं कौन कौन से सरपतं करना की अनुसंधान कारों के श्यत्र में किया जाना सबसे पहले हमारा area decided होना चाहिए जैसे हम मान लेजिए कि सिच्छा सास्त्र विसा ही हमारा है और उस सिच्छा सास्त्र विसा के कई छेत्र हैं सिच्छा मनोविग्यान में हम काम करना चाहते हैं कि हम सिच्छा के समाज सास्त्र में काम करना चाहते हैं कि हम शिक्षा दर्शन पर काम करना चाहते हैं कि सेक्षिक तक्नीकी शिक्षा प्रबंदन मापन मोल्यां करना ध्यापक सिच्छा से छण प्रक्रिया आधी आखिर हम किस छेत्र पर काम करना चाहते हैं सबसे पहले आपको समस्या के चैन के लिए अपने छेत्र का निरधारण करना होगा कि which field you are going to, you are want to go, ठीक है, you want to go, आगे देखते हैं, अब आपका छेत्र निश्चित हो गया, एक निश्चित और इस पस्ट समस्या का चैन करने में दूसरा वा महत्पूर्ण सोपान चुने गए छेत्र में अभी तक जो भी अनुसंधान कारियों हो चुके हैं, उनको आप पढ़िये, उनका सरवेक्षन करिए, समंदित छेत्र में किये गए जितने भी सरवेक्षन हैं, उनसे आपको यह पता चल जाएगा, कि आखिर उस छेत्र में किन-किन समस्याओं को लेकर अभ का उत्तर प्रापर रूप से नहीं बताया गया, माली जी आप प्रात्मिक सिच्छा के अपवेवा औरोधन की बात पढ़ना चाहते हैं, तो अपवेवा औरोधन की इस्तिति अभी तक बनी होई है, और हर्टाक कमिटी ने इसको सबसे पहले explain किया था, तब तक इतना समय बतीत हो जाने के बाद भी आज तक इसका समाधा नहीं निकला, तो जहिर सी बात है, इसका proper explanation अभी तक नहीं किया गया होगा, ठीक है, तो इन प्रश्णों अत्वा समस्याओं में से किसी एक को नए सोध है, तू चैनित किया जा सकता है, आगे कई सारी सोध समस्याओं लिख लेनी चाहिए, जो अपने research का सर्विष्ण किया है, उसमें से आपको कई सारी सोध समस्याओं को कथन रूप में या प्रश्णों वाचक रूप में लिख लेना चाहिए, इसे केवल संभावित समस्याओं ही समझना चाहिए, और ऐसी कई संभ सोध समस्याओं को लेकर अपने सोध निदेशक के पास जाएंगे हमारा जो गाइड एलोट है उनके साथ गंभीरता पूर्वक विचार में मर्स करेंगे तब आपको वो और अच्छे तरीके से उस कथन को और व्यापक और और उसको संक सीमित यानी विसिस्ट बनाने का काम कर कि समस्याओं की प्रक्रिया को निमनलिखित पदो में व्यक्तखिया सकता है सबसे पहला विसिस्ट चेतर का न焦ाण दूसरा संमांद्रित साहित्यका गहन अध्यन उसकी संदर्व पूस्थ के पढ़िए उसकी समसामाईक पत्रिकाएं जोनुस नुस नओशनदानों उस छेत्र में हो चुके उनको पढ़िए उनका समाचार पत्र पढ़िए तुलनात्मक अध्यन भी करिए और देखिए कि उस अनुत्रित प्रश्ण और छेत्र में पता लगाईए कि अभी तक क्या इसमें नहीं खो जा गया है और जो बाते आपने लिखी हैं उन सबको अपने सोध मारतरसक के साथ कमभीरता पूरोग विचार विमर्ज करी ठीक बात समझ में आ गई सोध समस्या के च इस प्रिकार के सोध होते वैसे ही अनुसंदान समस्या होगी सरवेक्ष और संबंदी हमारी समस्या हो सकती है सह संबंद नातमक अनुसंदान समस्या हो सकती है यह तो सोध समस्या के सभी प्रकार हो गए अच्छा अब आपने जो समस्या का चैन किया है उसका हमें मूल्यांक करना है कि आखिर यह कैसी है गरबढ़ है कि ठीक है तो इसके लिए क्या करेंगे देखते हैं कि सोध हे तू चैनित समस्या को अंतिम रूप देने से पहले उसकी उपयुक्तता पर गंभीरता पुर्वक विचार किया जाता है suitable है कि नहीं है वास्तिविक हम उसको continue कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे इस बात का हमें ध्यान रखना होता है इसकी उपयुक्तता पर गंभीरता पुर्वक विचार किया जाता है जिसे समस्या का मुल्यांकन कहते है तो अगर कोशन आपसे पूछा है कि किसी सोध समस्या का म कितनी उपयुक्त समझी जाती है इसकी एक कसोटी है जिसके अंतरगत कई बिंदू आते हैं कौन कौन से बिंदू आते हैं उन्हों बिंदू के दिश्टिकूनों से उपयुक्त समस्या कों अंतिम रूप दे सकते हैं तो इसमें दो लोगों की विचार हैं फ्रांसिस रूमल और मौली के फ्रांसिस रूमल कहते हैं कि इस कसावटी के बिंदु अत्वा उप्युक्त समस्या के चार विसेस्ताएं हैं पहला सोध करता को उस जो भी समस्या का चैनल उसने किया है माले जो उसको फिलोसफी में इंट्रेस्ट है आपने मनोविग्यान ले लिया है मनोविग्यान में इंट्रेस्ट है आपने दर्सन का टॉपिक चुन लिया है आपका मन दो करता मनोविग्यान में मालो सोध ने दे सकने हैं आपसे कह दिया कि दर्सन में करो तो फिर आप उतना अच्छा कामिया नहीं कर पाएंगे तो सोध करता को अपनी समस्या में रूची होनी चाहिए सोध करता में वो योगताएं होनी चाहिए जो सोध हेतु आवश्यक हैं सोध समस्या महत्पूर्ण होनी चाहिए और सोध समस्या जानकारी सूचनाओं और आकडों के उपलब्द होनी की संभावना होनी चाहिए जो आपने सोज समझ्यली है उस से सम्मन्धित आपको सूच ना आए आगड़े उपलब्द हो जाए पता चला आपने ऐसा कोई topic ले लिया है जिस पर अभी तक कोई test ही नहीं बना आपने मां लेजे मनोवज्यानिक कोई topic ले लिया और उस मनोवज्यानिक topic का अभी तक कोई प माली ने कहा, माली ने निम्रिकित पाच बिंदू पताए अपनी समस्या का मुल्यांकन करने के लिए, समस्या ठीक ये भी कहते है कि रूची के अनुकूल होनी चाहिए, ये कह रहे हैं कि समस्या मौलिक होनी चाहिए, नई होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने कौपी की हो, और स एक लिए कि क्या साउधानी है कहां से खोजी है खोज कि क्या प्रकरिया हमने अपनाई है और खोज करके जो सेलेट की है उतका भी हमने मूल्यांकन कर लिया है कि हाँ हमारी अवकात में है कि नहीं है ठीक है इस सब बाते हमने जान लिए कि हाँ हम कर ले जाएंगे हमारे लिए उप्यूगत है यह हम हमारे छमता में है हम इसको इस अनुसंधान समस्या को हम पूरा कर ले जाएंगे और हम अपना रिसर्च कंप्लीट कर लेंगे इस अनुसंधान समस्या के साथ में तब अगला चण आता है मूर आपका इसको अब फेर में आप लिखने का काम करेंगे कथन रूप में लिखेंगे ठीक है तो अगला टॉपिक आता है समस्या कथन टॉबलम स्टेट्मेंट समस्या कथन से तात परे समस्या को सीरसक देने से है बिल्कुल अब अब आप इसे अपना टॉपिक कह सकते हैं आप इतनी बातों के बाद आप किसी समस्या को आप अपना टॉप बुल सकते हैं, तो जब तक समस्या कθन रूप में नहीं लिखी जाएगी तब तक वो हमारा रेयसर्च टरपेक नहीं होगी, समस्या के कथन से तात पर रेयर समस्या को सीर्सक देने से है, सीर्सक प्रस्तावित अनुसंधान की लिखित suspended से नुखर. बुटके उपर लिखा जाता है यानि पहले पेज पर कवर पेज पर लिखा जाता है समस्या को किस प्रकार सीज़शक के रूप में प्रस्तुत किया जाना चाहिए इस सम्मझ में भी कुछ नियम है जो नियमिनल प्रकार से है कौन कौन से 1-1 दॉलन के अनुसर कहते हैं क्या कि समस्या की पृस्तूति या तो प्रश्ण के रूप में होनी चाहिए या तो सरल कफन के रूप में होनी चाहिए कैसे जैसे लिखा है कि क्या बुद्धि बालकों की सैक्षिक उपलब्दी को प्रभावित कर दी है ये आप का रिसर्च रॉपिक हो सकता है हाँ आखरी में अपसिद्ध कर देंगे कि हाँ ये बुद्धी का बल्गों की स्यक्षिक उप्लब्दी पर प्रभाव पड़ता है विभिन्न आप जो तथ्ये खटा करेंगे उसके आधार पर माली के अनुसार अगर हम कहें तो कहते हैं कि समस्या के जो प्रस्तुती है वो संशिप्त सातथ्यत रूप से होनी चाहिए यानि विधिपूरवग की जानी चाहिए निरतक अनावस्यक और बहुत कलिष्ट सब्दों का परियोग समस्या को कथन के रूप में नहीं लिखना चा स्टेट्मेंट को आप लिखिए जिसको पढ़ते ही विक्ति को एक ही बार में समझ में आ जाए कि ये जो अनुसंदान होने जा रहा है वो किस छेत्र में होने जा रहा है और इस अनुसंदान का क्या उप्योग हमारे जीवन में होने वाला है समस्या का कथन इसपस्ट होना जिसे कथन को पढ़ते ही समस्या में कौन-कौन चर है जिनके पारसपरिक संब्धों की खोज करना नुसंधान का उदेश्य है पता चल सके ठीक है जिसे कोशन आपने लिखा अंग्रेजी माध्यम के विद्यालेओं का अध्यम यह एक आइसपश्ट कथन है अंग्रेजी माध् का तुल्यात्मा कथन यह एक इसपश्ट कथन है इससे समझ में आगया कि अंग्रेजी माध्यम और हिंदी माध्यम दोनों प्रकार के बालोकों का हम इसपश्ट रूप से अधिन करने जा रहे हैं तो यह एक इसपश्ट कथन है लेकिन इसमें और भी एच्छी चूँ सकती ह है इसमें हमें छेत्र देना चाहिए कि हम जिला लखनव जिला मेरट आगे इसी को बात आगे कही गई है कि अनुसंधान कथन का छेत्र विस्तार इसपश्ट होना चाहिए कि हाँ आपने कि पढ़ने वाले बालोकों की बुद्धी का सरविक्षण तो बिस सुबर में समझ्या के कथन में ही अनुसंधान कारे की संपूर्ण रूप एखा नहित होती है एक लाइन में आप पुरी बात समझ लिजिए कि अनुसंधान समझ्या के कथन में ही अनुसंधान कारे की संपूर्ण रूप एखा नहित होती है अब इसी प्रकार से अगर समझ्या का परिभासी करण एवं बर्णन किया जाता है समस्या के परिभासी करण से तात परे समस्या को एक परीधि में सीमित करना होता है बिटनी साथ कहे रहे हैं उसे उन मिलते जुलते प्रशनों से अलग करना होता है जो संबंदित परिस्थितियों में भी पाये जाते हैं आरम में ही समस्या का इस प्रकार से विशिष्टी करण व्यवहारिक सीमांकन अत्यंत महत्यपूर्ण होता है और परिभासी करण सकते हैं करते समय में तीन काम करने चाहिए चरू को पहचान लेना चाहिए चरू के भी सम्मद्ध की प्रकत को समझ लेना चाहिए और अध्यन छेत्र का सीमानकन हमें कर लिना चाहिए साधारत्या जो कथन की परशात उसकी विस्तार से व्याक्या की जाती है जो हमने कथन लिखा है उसी की विस्तार से जो व्याक्या है इसी को समझस्या का परिभासी करते हैं और इसी को प्रस्तावित अनुसंधान प्रियोजना इसी को सारान सुरूप जिसे हम सिनॉपसिस कहते हैं या जिसे एजंडम कहते हैं यही हमारा मुलकाम है जिसे अनुसंधान कारिया आरम करने से पूर्व ही तैयार कर लिया जाता है और अगर आप सिनॉपसिस लिख रहे हैं या एजेंडम लिख रहे हैं तो आपको इन टॉपिस के अंदर ही लिखना चाहिए कौन-कौन से सबसे पहले समस्या कथन लिखिए समस्या का सैध्धांतिक आधार क्या है यानि उसका प्रस्तावना इसका उप्योग क्या है अगला समस्या का महत्व और ओचित क्या है इसमें परियुक्त हुए तक्निकी सब्दों का अर्थ बताईए उसकी परिभासित करिए उसे इसकी आधार भूत अधार ना गया है और यहां नुसंधान जो है हम किस छेत्र में करने वाले हैं इसका सीमांकन करिए यहां पूरा इस किस्दे करें क्या साउधानी बढ़तें और क्या प्रक्रिया का पालन करें और समस्या को चैन करने के बाद हम किस प्रकार से उसे अपना टॉपिक बनाए और कथन रूप में लिखे इन सब भातोर की चर्चा आज हमने अपने लेक्ट्चर में की है अगर आपको समझ में आय प्रेजि कर दो के जिया जाँ भी जो बना जाँ जो है कि अ कि खालेगा कि कुछर खेजी मता कि जा पुछरी कि अ कर दो है कि की दो है जया है